देखे दोस्तों हमने एक चमच जीरा पावडर लिया है और ये हरी मिर्च और लासुन का पेश पीस लिया हमने मिक्षी में लासुन और हराम मिर्च ये लाल मिर्च लिया है और ये लाल मिर्च और ये हमने चने के दाल लिया है पीसा हुआ ये दिखे हमने हल्दी लिया है एक चमच नमक रख रही हूं स्वादन सारे देखिए दस्तों एक चमच और और थोरी से डाल देखिए ये हमने चावल का गुरा चाहिए थोड़ा बेशी चाहिए इसमें और ये बेशन थोरा सा बेशन भी चाहिए इसमें सुखा ताकि अच्छा से बन पाएगा बेशन भी डाल दिया इसकी पानी हमने ले लिया है एल पे बेशन पार चाहिए अल पीए से अच्छाती का बार चाहिए एल एल ले ले इस्तारा से गोली जीगा दोस्तो यह दिखिए मेरा गोल्या इस्तारा से गोली जीगा दोस्तो और दिखिए हमने त्यारी करके रखा है यह बैगन है और यह आपको लोकी है और यह केला है कोला बोलते हैं हमें असाम में पर हम लोग ब्यार में केला है और यह आलू है यह साथ नें रख लिए हैं यमने तेल गरम बशाया है जब प्याЗ की पाइए भी पाइणगे तो इसमेर रख लिए हैं हरा मेर्च और यह पाइज है और नमक भी हमने स्वाद अनुसार डाल दिया है दोस्तों अब इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी उसके बाद में आपको पकोरी बना के बता होंगी दोस्तों ठीके दोस्तों हमने बैगन को प्राई करने जा रहा होंगी इसको हम बोलते हैं तड़ुआ हरुआ है और इसको छप्रा जिला में बलिया जिला में इसको क्या बलता है बच्का यह बच्का है देखिए और यह हमने केरा डाल दिया और यह देखिए आलू भी डाल दिया हमने और यह लोकी है इसको हमने लोकी को भी डाल दे रहा है और यह दिखिए और यह दिखिए प्याज का है तो अभी इसको बनाने के बाद में बनाओंगी इसको पकोरा इसी में डाल दे रही हूं दोस्तो इसी में रही हूं अबना दे रही हूं भी बना दे भी आ पकोरा इसी में जह रही हूं कर दो को में ज् sousता बो सिक घल क्या घल यह हूं भंगे लिका यह रही हूँ सेल पलिखिगमicano प्ज़र टु़ कर दो हम खुशान के लाँ के लाँ आपू ये कि एे सिर्धार्य है यह सब बनता है हमारे यहां होली में और होली का दिन तो जिस दिन फगवा रहेगा रंग खेलने वाला दिन तो और कुछ अलग स्पेशल बनेगा दोस्तो मैं ओभी वीडियो डालूंगी आप लोग जरूर देखियेगा और यह देखिये मेरा बैगन का तरुवा हो गया यह देखिये बचका अचे बचका भी बोला जाता है आप लोग क्या बोलते हैं दोस्तो भी बताएगा और यह हमने पियाज का भी डाला है इसी में पियाज भी बन रहा है पियाज का प्रपोरा यह देखिये दोस्तो ऐसा लगा आप जरूर बताएगा दोस्तो और भी बनाने के बाकी और बनाओंगी और मेरा कड़ी हो चुका और तरुवा भी हो गया इधर चावल भी बन गया है सब तयार हो गया दोस्तो देखिये आप लोग वीडियो बाई दोस्तो देखिये दोस्तो हमने जो बनाया है यह तरुवा भैगान का बन के तयार हो चुका आभी से हमत्याइज करके आपको बता रहे हैं तो कैसा है कि देखिए दोस्तों हमने करे डाल दिया एक दम बढ़िया हुआ है दोस्तों देखिए हमने लोगी के बनाया करूआ एक दम कर्ण तरंची हुआ है एक दम बढ़िया हुआ है एक दम बढ़िया हुआ है और यह बैगन कर देखिए पुरी तरह से शीजिए एक दम अच्छा हुआ है एक दम खाने में टेस्ट हुआ है दोस्तों बहुत बढ़िया हुआ है स्वादिश्ट मुईılar धुह मुई रज़िया हुआ है एक दटस्ट ampfार्ण